हेलो फ्रेंड्स, Indian Prince और Thai girl की लव स्टोरी पार्ट ट्वेल्व में आपका स्वागत है। गिरीश उस शाही चिन्ह को लेने के लिए आगे बढ़ता है तो विराम उसे रोकता है और कहता है कि यहाँ आसपास खतरनाक ट्रैप भी हो सकता है, जैसा कि फ़िल्मों में होता है, तो पहले मुझे जाने दीजिए। विराम संभल कर ऊपर जाता है लेकिन वहाँ कोई ट्रैप नहीं था। जिसके बाद गिरीश और नुआन उस शाही चिन्ह के डिब्बे को उठाते हैं और फाइनली उस डिब्बे को खोलते हैं। उसमें से रोशनी निकलती है और उन दोनों को ही विजन नज़र आता है, जिसमें वो महाराज और क्राउन प्रिंस को देखते हैं और उसके बाद देखते हैं नुआन को बचाने में गिरीश को गोली लग गई है और नुआन रो रही है। वहाँ सब कुछ टूटने फूटने लगता है तो वो सब जल्दी से वहाँ से बाहर निकलते हैं। फाइनली राजमाता सरिता क्राउन प्रिंस और महाराज के साथ उनके पास आती हैं और कहती हैं कि अब यहाँ पर हमारा समय पूरा हुआ। मिस्टर कजिद भी ये शाही चिन्ह हड़पने के लिए इंतज़ार में है। तुम याद रखना कि भरोसे और प्यार से ही जीत होगी। और उसके बाद उन तीनों की आत्मा वहाँ से चली जाती है। इधर महाराजा नरेन और चाय ठाट बात करते हैं, उन्हें नुआन और गिरीश के हेल्प के लिए अपनी टीम भेजनी चाहिए। उधर नुआन गिरीश से पूछती है कि क्या तुम्हें भी विजन आया था? नुआन बहुत परेशान थी, उसने जो देखा था उस वजह से। गिरीश नुआन को कंसोल करता है और कहता है कि मैं तुम्हें कुछ भी नहीं होने दूँगा। तो वो सब वहाँ से निकलते हैं और रास्ते में मिस्टर कजित के आदमी उनके ऊपर हमला कर देते हैं और गोलियाँ चलाने लगते हैं। मिस्टर कजित कहता है कि मुझे वो शाही चिन्ह दे दो और मैं तुम लोगों की जान बख्श दूँगा। गिरीश विराम से कहता है कि तुम नुआन और शाही चिन्ह को लेकर यहाँ से निकल जाओ। नुआन कहती है, नहीं, ऐसा नहीं होगा। वो गिरीश को खतरे में छोड़कर नहीं जाना चाहती थी। वो कहती है कि उन्हें नहीं पता कि शाही चिन्ह कैसा दिखता है। तो फ्रेंड्स, शाही चिन्ह का असली मुहर नीचे था और ऊपर केवल डेकोरेशन था। तो नुआन असली मुहर को गिरीश को दे देती है और डेकोरेशन को डिब्बे में रख लेती है। वो कहती है कि मैं तुम्हें ये शाही चिन्ह दूँगी, लेकिन बदले में तुम मेरी बहन, मेरी और सबकी जान बख्शो। नुआन उस डिब्बे को लेकर उनके पास जाती है और फिर उन्हें डेकोरेशन की एक हल्की सी झलक देती है। गिरीश विराम से कहता है कि जब मैं कहूँगा तब बम फेंकना। विराम बम फेंकता है और उसके बाद दोनों तरफ़ से फायरिंग शुरू हो जाती है। गिरीश नुआन को बचाता है। इसी बीच अरुण गिरीश के ऊपर गोली चला देता है, लेकिन वो घायल नहीं होता है। अरुण दोबारा गोली चलाता है और इस बार गिरीश को गोली लग जाती है नुआन को बचाने में, जैसा कि उसने विजन में देखा था। तो तभी गिरीश की बाकी की टीम आ जाती है। अरुण उस बॉक्स को ले लेता है, तांत्रिक को गोली लग जाती है। मिस्टर कजित अरुण के साथ वहाँ से भाग निकलता है, तांत्रिक को वहीं मरता हुआ छोड़कर। इधर गिरीश मर रहा था, नुआन दुखी होकर रोती है। वो सब उसे जल्दी से हॉस्पिटल लेकर जाते हैं। चाय ठाट और नीला पाट भी वहाँ पहुँचते हैं। नुआन बहुत ज़्यादा रोती है, नीला पाट उसे कंसोल करने की कोशिश करती है। नीला पाट चाय ठाट से कहती है कि जो भी हो उसका सामना हम साथ में करेंगे और साथ में हर प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। मिस्टर कजित उस शाही चिन्ह को चेक करवाते हैं तो पता चलता है कि हाँ ये असली है। फिर वो आदमी बताता है कि ये शाही चिन्ह का सिर्फ़ एक डेकोरेशन है, असली शाही मुहर तो यहाँ नहीं है। ये सुनकर मिस्टर कजित शॉक्ड हो जाते हैं कि उनका सारा प्लान बर्बाद गया। लेकिन सावित्री के पास एक और खतरनाक प्लान बी था।
और वो अब प्लान बी के हिसाब से चलने के लिए कहती है। मिस्टर कजित के आदमी महल में कुछ रॉयल गार्ड्स को मार कर उनकी जगह ले लेते हैं। महारानी नालंता को भी हॉस्पिटल में भेजती हैं वहाँ की खबर लेने के लिए। तो महारानी जब अपने रूम में आती हैं तो देखकर शॉक्ड होती हैं कि वहाँ सावित्री और मिस्टर कजित थे। मिस्टर कजित उन्हें शाही चिन्ह का डेकोरेशन दिखाता है और उसके बाद उन्हें किडनैप करके अपने साथ ले जाता है। चैट हॉट को उसकी मॉम का कॉल आता है, लेकिन देखता है कि कॉल तो कजित ने किया है, वो शॉक्ड हो जाता है। मिस्टर कजित उसे धमकी देता है कि अगर वो अपनी मॉम की जान बचाना चाहता है तो वो शाही चिन्ह और नीला पाट के साथ उसके पास आए। रानी कहती है कि तुम मेरी फिक्र मत करो, लेकिन मिस्टर कजित उन्हें वार्न करता है। तो सभी ये जानकर शॉक्ड थे कि मिस्टर कजित इस हद तक गिर गया और वो जानते थे कि वो कुछ भी कर सकता है। नीला पाट सावित्री और मिस्टर कजित के पास जाने के लिए तैयार थी। नुआन को उसकी चिंता होती है और कहती है कि मैं भी तुम्हारे साथ चलूंगी, कम से कम मैं बाहर तो रहूंगी। राजा कहते हैं कि तुम मेरे साथ बाहर रहना। वो प्लान बनाते हैं कि जब तक वो रानी के लोकेशन के बारे में पता न लगा ले और उन तक पहुंच न जाए, तब तक चैट हैट मिस्टर कजित के साथ मिलकर समय को डिले करेगा। तो वो शाही मुहर भी दो टुकड़ों में टूट गया था। मिस्टर कजित रानी को एक फैक्ट्री में किडनैप करके रखता है। रानी शशि की असिस्टेंट नलिनी सावित्री के आगे गिड़गिड़ाती है कि वो रानी को छोड़ दे। सावित्री उसके ऊपर गुस्सा होती है और कहती है कि अब बहुत देर हो गई। नलिनी महारानी से माफी मांगती है तो रानी कहती है कि तुमने हम सबको धोखा दिया है। उधर मिस्टर कजित सावित्री के साथ हवेली में चाय ठाट और नीला पाट के आने का इंतजार करता है और मिस्टर कजित के आदमी हथियार के साथ वहाँ तैनात थे। नीला पाट और चाय ठाट मिस्टर कजित के हवेली पर पहुँचते हैं। सावित्री उनके सामने शर्त रखती है कि अगर तुम्हें रानी की जान बचानी है तो मुझे वो शाही चिन्ह दो और मुझे मंत्रापुरा की नई रानी अनाउंस करो। मैं मंत्रापुरा पे राज करूंगी और तुम्हें इस नीला पाट के साथ जो करना है करो। राजा नरेन, नुआन और उनकी टीम हवेली के बाहर तैनात थे। मनोज और विराम अपने आदमियों के साथ हवेली के बाहर तैनात गार्ड्स को मारकर धीरे धीरे उनकी जगह लेते हैं। उन्हें ये पता चलता है कि रानी तो हवेली में नहीं है। वो परेशान होते हैं कि वो कैसे सबको बचाएं। इधर गिरीश सपने में अंकल रे को देखता है, जो उससे पूछते हैं कि क्या तुम अपनी फेवरेट ऑरेंज केक खाओगे। वो गिरीश से कहते हैं कि ये जगह बहुत इंपॉर्टेंट है। वो उससे कहते हैं कि प्यार और विश्वास से ही तुम्हें सब हासिल होगा और अगर तुम्हें ऑरेंज केक खाने का मन करे तो तुम नुआन से कहना, वो तुम्हारे लिए मेरे जैसा ही केक बनाएगी। गिरीश होश में आता है और अपने आप को हॉस्पिटल में पाता है। उसे इला से सारी बात पता चलती है तो वो कहता है, शायद मुझे पता है कि रानी शशि कहाँ है। वो तुरंत हथियार के साथ वहाँ जाने के लिए निकलता है। तो ये वही जगह थी जिसे उसने सपने में देखा था, वो फैक्ट्री वाली जगह जहाँ सच में रानी थी। गिरीश वहाँ पहुंचकर सारे आदमियों से फाइट करता है, उन पर गोली चलाता है और रानी तक पहुंच जाता है। नलिनी भी रानी का साथ देती है, वो उनसे माफी मांगती है, वो वहाँ के गार्ड्स को डिस्ट्रैक्ट करती है। गिरीश रानी को लेकर वहाँ से निकल जाता है। इधर सावित्री चैट हाट को अपने एग्रीमेंट पर साइन करने के लिए कहती है।
तभी अरुण को पता चलता है कि चैट हाट के आदमी हवेली में घुस आए हैं। वो बाहर आकर विराम से लड़ने लगता है। वहीं अंदर मिस्टर कजित के आदमी चैट हाट को मारते हैं और जबरदस्ती उसके पास से शाही चिन्ह छीन लेते हैं। वो देखते हैं कि वो तो सिर्फ शाही चिन्ह का एक टुकड़ा है। मिस्टर कजित चैट हाट से पूछता है कि इसका दूसरा टुकड़ा कहाँ है। सावित्री नीलापाट के ऊपर चाकू रखकर कहती है कि उस एग्रीमेंट को साइन करो, नहीं तो तुम अपना प्यार खो दोगे। वो नीलापाट से कहती है कि देखते हैं चैट हाट क्या चूज करता है। उधर गिरीश और रानी उस फैक्ट्री से निकलने की कोशिश करते हैं और फंसे रहते हैं, लेकिन तभी ईला वहाँ अपनी टीम को लेकर आ जाती है। वो गिरीश से कहती है कि मैं रानी को संभालती हूँ, तुम फौरन यहाँ से निकलो। गिरीश अपने डैड से कांटेक्ट करता है और बताता है कि रानी बच चुकी है और वो वहाँ पर आ रहा है। इधर चैट हाट उस एग्रीमेंट पर साइन करने जाता है, लेकिन वो फिर गुंडों से फाइट करने लगता है। नीलापाट भी बहादुरी से गुंडों से फाइट करती है। वो सब नीलापाट की तरफ गोलियां चलाते हैं तो चैट हाट उसकी जान बचाता है। नुआन जान जाती है कि उसकी बहन खतरे में है। वो दौड़कर अंदर जाती है। तभी उसके ऊपर एक आदमी फायर करने जाता है, लेकिन गिरीश सही टाइम पर नुआन की जान बचा लेता है। नुआन गिरीश को सही सलामत देखकर खुश होती है। गिरीश नुआन के फोरहेड पर किस करता है। अरुण विराम से एक जहरीला चाकू लेकर फाइट करता है, लेकिन विराम बच जाता है और अरुण मर जाता है। चैट हाट को भी पता चल जाता है कि उसकी माँ अब सेफ है, तो गिरीश अपने आदमियों के साथ अंदर आ जाता है और चैट हाट नीलापाट बच जाते हैं। मिस्टर कजित और सावित्री चारों तरफ से घिर जाते हैं। राजा नरेंद्र शाही चिन्ह को लेकर अंदर आते हैं और ये अनाउंस करते हैं कि मंत्रापुरा की नई रानी नीलापाट रहेगी। वो कजित से कहते हैं कि तुम्हारा लालच तुम्हें कहीं का नहीं छोड़ा। मिस्टर कजित एक गार्ड का बंदूक छीन लेता है और नीलापाट की तरफ गोली चलाने जाता है। चैट हाट नीलापाट को बचाने की कोशिश करता है और राजा नरेंद्र मिस्टर कजित के ऊपर उस शाही चिन्ह के टुकड़े को फेंकते हैं। मिस्टर कजित को वो टुकड़ा लग जाता है, उसके बंदूक से गोलियां निकलती हैं जो उसकी बेटी सावित्री को ही लग जाती है। तो बुरे का नतीजा बुरा ही होता है। सावित्री और मिस्टर कजित उन दोनों की ही मौत हो जाती है। नुआन नीलापाट से पूछती है तुम ठीक तो हो? तो नीलापाट कहती है कि हाँ। दो सप्ताह बीत जाते हैं। मंत्रापुरा वो एक खुशहाल राज्य था। नीलापाट मंत्रापुरा की क्राउन प्रिंसेस बन गई थी। गिरीश और नुआन दोनों ही एक दूसरे के साथ बिताए हुए पलों को याद करते हैं। नुआन वापस अपने देश थाईलैंड जाने की तैयारी करती है। वो अपनी पैकिंग करती है। तो फ्रेंड्स, कैसा होने वाला है Indian Prince और Thai girl की लव स्टोरी का अंत? क्या Indian Prince गिरीश अपने प्यार का इजहार फाइनली नुआन से करेगा? जानने के लिए इसका लास्ट पार्ट देखना मत भूलिएगा।